नमस्कार दोस्तों, मैं अंकुर उपाध्याय स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने YouTube channel share market analysis में। दोस्तों बात करूंगा अदानी ग्रुप के दो स्टॉक्स के बारे में, जहां पे काफी सारे लोगों का सवाल हमेशा बना रहता है, Adani Wilmar, Adani Power. सवाल एक ही है, क्या यहाँ खरीदें या फिर बेच दें, क्या करें इन स्टॉक्स में? इन स्टॉक्स में जब तेजी बनती है तो वन साइडेड भागने लगते हैं और काफी हैवीली भागते हैं। अभी ये स्टॉक पिछले कुछ दिनों से कंसोलिडेट कर रहे हैं इन्हीं लेवल्स के पास। सपोर्ट है दोनों ही स्टॉक में, ऑलमोस्ट सपोर्ट्स के पास है। मैं दोनों ही स्टॉक्स पे वीडियो शेयर करता रहता हूं, जहां पे हमने अभी रिसेंटली Adani Wilmar में एक बाय कॉल इनिशिएट करी थी 760 रुपीस के भाव पर। मैंने आपके लिए एसएल भी काफी बड़ा रखा था 690 का, जो कि ट्रिगर हुआ है। उसके बाद मैंने आपसे कहा अभी होल्ड करो मत बेचो। स्टॉक 634 का लो लगा के आया और अभी फिर 720 का हाई लगाया स्टॉक ने दो दिन पहले। उसके बाद स्टॉक के नंबर्स आए और नंबर्स मुझे बहुत ही ज्यादा खराब लगे। फिर मैंने आपसे अराउंड 690 और 700 के समथिंग कह दिया कि ठीक है, इस स्टॉक को हमें छोड़ देना चाहिए, नहीं है कैरी फॉरवर्ड करेंगे हम इस स्टॉक को। तो हमने इस स्टॉक को अपने इन्वेस्टर से, अपने जो व्यूअर्स हैं उनसे एग्जिट की राय दे दी। लॉस हुआ अराउंड 10% के समथिंग का। अब ट्रेडिंग है तो कभी ना कभी तो लॉस होता ही है, तो कॉल बहुत ही ज़्यादा वॉस्ट रही, खराब रही, लेकिन एक्चुअली में कॉल खराब हो गई है क्योंकि लेवल्स नहीं आए हैं। बट स्टॉक को अगर आप अभी भी होल्ड करते हैं और व्यू देखना चाहते हैं तो स्टॉक पे नेगेटिव व्यू बिल्कुल भी नहीं है। मेरा रीजन कटवाने के पीछे है क्योंकि एक तो लेवल नहीं आ रहे, रिजल्ट्स खराब हो गए हैं, कहीं गिरने ही ना लगे, और गिरेगा तो बड़ा लॉस हो जाता है पब्लिक को ऐसे स्टॉक्स में, इसलिए हमने निकाल दिया। स्टॉप लॉस का मतलब ही क्या है कि अपने लॉस को कम करें। कभी कभार गलत पड़ेगा, कभी ठीक पड़ेगा, बट जब ठीक पड़ेगा ना तो आपका बहुत बड़ा पैसा बचा लेते हैं। इसीलिए हमेशा स्टॉप लॉस रखना चाहिए। काफी लोग पता है क्या कहते हैं, भाई यार मैंने स्टॉप लॉस रखा था, मेरा स्टॉप लॉस ट्रिगर हुआ और स्टॉक दोबारा ऊपर आ गया। कॉल ऑप्शन, पुट ऑप्शन, इनमें मैक्सिमम ऐसा होता है ट्रेडिंग में मैक्सिमम। बट मैं आपको इतना कहना चाहूंगा, आपका स्टॉप लॉस 10 बार अगर आपका स्टॉप लॉस काट के ऊपर आ रहा है ना और आपको लग रहा है कि गलत हो रहा है मेरे साथ और आप इसके चलते स्टॉप लॉस नहीं रख रहे हो, तो मैं आपको बताऊं वो जो एक बार कभी जरूर ऐसा होगा कि आप ये महसूस करोगे अगर मैं स्टॉप लॉस रखता ना तो मेरा बहुत बड़ा पैसा बच जाता। कभी कभार बाजार यूटर्न लेता ही नहीं है तो वहां स्टॉप लॉस बहुत ज्यादा कंपलसरी हो जाता है। और स्पेशली जब आप बाय साइड पे रहते हैं, कॉल ऑप्शंस में जब निफ्टी में बाय साइड पे रहते हैं, क्योंकि हमेशा गिरावट शार्प होती है, बहुत शार्प होती है। अगर आप स्टॉप लॉस नहीं रखते तो बड़े आप लॉसेस कर लेते हो। एक बार को जब तेजी होती है ना तो बीच बीच में गिर गिर के होती है जिगजैग वे में, लेकिन मंदी हमेशा वन साइडेड होती है। तो स्टॉप लॉस बहुत ही मेंटेन होता है आपके लिए रखना, ठीक है। अभी अगर मैं Adani Power के बारे में बात करूं तो अराउंड 346 रुपीज के लेवल्स पे ये स्टॉक आपको क्लोजिंग देता हुआ दिखा है। स्टॉक ने बेस क्रिएट करा है लगभग एक महीने, अक्टूबर पूरे महीने में, और जो बेस बनाया वो अराउंड 337, 325, 330, 340 के आसपास है। उन्हीं लेवल्स पे स्टॉक ट्रेड कर रहा है। इस स्टॉक में नीचे में 330 का स्ट्रॉन्ग सपोर्ट, स्ट्रॉन्ग कहीं ना कहीं बेस है और ऊपर में 365 स्टॉक के लिए रेजिस्टेंस के रूप में काम करना चाहिए। बाकी ये स्टॉक अभी बहुत पॉजिटिव दिख रहा है चार्ट पैटर्न के हिसाब से। Positive in the mean negative नहीं दिख रहा है, पॉजिटिव ऐसा कोई नहीं कि ब्रेकआउट हुआ या कुछ, बट नेगेटिव नहीं दिख रहा है ये। तो अभी जिसके पास है मैं उनसे होल्ड करने की राय दूंगा अराउंड थ्री, आ, थ्री ट्वेंटी फाइव के स्टॉप लॉस के साथ। अब आते हैं अपने दूसरे स्टॉक Adani Wilmar के बारे में। जैसा कि मैंने कहा, मैंने इस स्टॉक पे चार्ट पैटर्न को देखकर बाय कॉल इनिशिएट करा था। स्टॉक अपने सपोर्ट पे आ गया है पूरी तरीके से। चार्ट पैटर्न अभी भी सपोर्टिव है, कोई खराब नहीं हुआ है। बस पहले ऊपर जा रहा था, हायर हाई लगा रहा था, अब वही हायर हाई का कंसोलिडेशन, कंसोलिडेशन मोड में चला गया है और बेस जो है वो अराउंड 660 के समथिंग आ रहा है। अब मैं आपको बताऊं, स्टॉक लगभग अगस्त, अगस्त महीने से आप इसके लोज देखोगे तो 660 के नीचे एक आध बार ही निकला है और तुरंत बाउंस बैक दे देता है। तो 660 स्टॉप लॉस बहुत ही अच्छा काम कर रहा है इस स्टॉक में। बाकी जिसके पास है मैं आपसे ये कहूंगा, अगर आप थोड़ी रिस्क रख सकते हैं तो स्टॉक को भी बेचना मत। 660 के एसएल से इस स्टॉक को होल्ड करने की राय होगी। एंड ऊपर में ये स्टॉक मुझे ऐसा लगता है कि आपको लेवल्स जो है वो बड़े दिखा सकता है, अराउंड 900 तक भी जा सकता है ये स्टॉक। बट मैं आपसे वही कहूंगा, ये एक रिस्की बैट है, तो इसलिए प्रॉपर एसएल रखें। अदानी ग्रुप के स्टॉक्स में मैं कभी भी लॉन्ग टर्म के लिए बाय रिकमेंडेशन नहीं देता हूं, उसका मेरा पर्सनल व्यू है। क्यों है? मुझे डेट वाले स्टॉक्स पसंद नहीं है, मुझे ऐसे स्टॉक्स पसंद नहीं है जो रिजल्ट्स पे रिएक्ट नहीं करते, मुझे ऐसे पसंद नहीं है जो न्यूज़ पे रिएक्ट नहीं करते। उनका एक अलग ही अपना रिदम है, उसी रिदम में चल रहे हैं। इन स्टॉक्स के पीछे चलने का पीछे का रीजन अगर आप देखो तो आपको दिखेगा भाई केवल अदानी नाम। अब मैं आपको एक चीज बोलना चाहूंगा, यहाँ पे दो तरीके के लोग होते हैं, एक बायर एक सेलर। अब कोई स्टॉक इन्हें खरीदना चाहता है तो वो ये समझ ले कि भाई अदानी ग्रुप खुद कह रहा है, गौतम अदानी जी कह रहे हैं कि हम आने वाले 4-5 साल में बहुत बड़ा पैसा बनाएंगे, तो वो उस फ्यूचर को देख के खरीद रहा है, इसलिए इतने महंगे वैल्यूएशन दे रहा है इन कंपनी को और वो ले रहा है। लेकिन वहीं कोई एक वैल्यू बायर है, वो कुछ नहीं देख रहा, वो देख रहा है यार कंपनी पे हैवी डेट है, वैल्यूएशन इतने महंगे क्यों लूं मैं। तो यह सबका व्यू अपना अपना अलग है, आपका जो व्यू बनता है आप उसके हिसाब से चलिए। लॉन्ग टर्म के लिए हम इस स्टॉक में निवेश की राय नहीं देते हैं। तो ये मेरी वीडियो Adani Power, Adani Wilmar के स्टॉक को लेकर, होप आप लोगों को समझ में आई होगी, पसंद आई होगी video. Thank you so much for watching this video, have a great day.